टली के इस अध्याय में हम जानेंगे लिखांकन की परिभाशिक शब्दावली के बारे में इस अध्याय में जो टर्मिनोलोजी शामिल हैं उसमें हैं व्यापार यानि ट्रेड, पेशा यानि प्रोफेशन, व्यावसा यानि बिजन्स, मालिक यानि ओनर, पुंजी यानि केपितल, आहरन यानि ड्राइंग्स, माल यानि गुद्स, क्रे यानि पर्चेस, विक्रे यानि स लाप कमाने के उद्देश से किया गya वस्तुओं का क्रे विक्रे व्यापार कहलाता है पेशा यानि प्रोफेशन आय अरजित करने के लिए किया गया कोई भी कार्य या साधन जसके लिए पूर्व प्रशिक्षन की आवश्यक्ता होती है पेशा कहलाता है डॉक्टर, वकील, शिक्षक, इंजिनियर, आदीद्वारा किये गई कार पेशा कहलाते हैं व्यवसाय यानि बिजनस ऐसा कोई व्यधानिक कार जो आय या लाप प्राप्त करने के उद्देश्य से किया गया हो व्यवसाय कहलाता है व्यवसाय एक व्यापक शब्द है जिसके अंतरगत उत्पादनकार्य, वस्तूओं या सेवाओं का क्रैविक्रे, बैंक, बीमा, परिवहन कंपनिया आदी आते हैं व्यापार वपेशा भी इसी के अंतरगत आते हैं मालिक यानि ओनर व्यापार का संचालन करते हैं, व्यापार की जोखिम सहन करते हैं, तथा लाब वहानी के अधिकारी होते हैं, व्यापार के स्वामी कहलाते हैं यदि किसी व्यापार का मालिक एक व्यापारी है, तो वह एकाकी व्यापारी यानि प्रॉपराइटर कहलाता है और यदि मालिक दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं तो साज़ेदार यानि partners कहलाते हैं पर यदि बहुत से लोग मिलकर संगठित रूप से कमपनी के रूप में कारे करते हैं तो वे उस कमपनी के अंशधारी यानि shareholders कहलाते हैं पुन्जी यानि capital व्यापार का स्वामी जो रुपिया, माल ये संपत्ती व्यापार में लगाता है उसे पुंजी कहते हैं उधारण के लिए विकास ने 20,000 रुपे नकद और 10,000 रुपे के माल से कपड़े का व्यापार प्ररम्द किया तो ऐसी स्थिती में उसकी इस व्यापार में लगी हुई पुंजी की राशी 30,000 रुपे होगी व्यापार में लाब होने पर पुंजी बढ़ती है और हानी होने पर पुंजी घड़ती है आहरण यानी ड्रॉइंग्स व्यापार का स्वामी अपने निजी खर्च के लिए समय समय पर व्यापार में से जो रुपिया या माल निकालता है वह उसका आहरण या निजी खर्च कहलाता है उदाहरण के लिए एक कपड़े का व्यापारी है वो व्यापार में से अपने परिवार के सदस्यों के लिए 600 रुपए का कपड़ा ले लेता है तो यह उसका आहरण कहलाएगा यह विक्रे नहीं माना जाएगा माल यानी गुद्स माल उस वस्तु को कहते हैं जिसका क्रे विक्रे या व्यापार किया जाता है माल के अंतरगत वस्तुों के निर्मान हेतु प्राप्त कच्ची सामगरी, अर्ध निर्मित सामगरी या तयार वस्तुएं हो सकती है उदारण के लिए वस्त्र विक्रेता द्वारा खरीदा गया कपड़ा, चीनी मिल द्वारा खरीदा गया गन्ना व निर्मित शकर, फरनीचर के व्यापारी द्वारा फरनीचर बनाने के लिए खरीदी गई लकड़ी व तैयार फरनीचर, अनाज के व्यापारी द्वारा व्यापार में माल, उधार या नगत खरीदा जा सकता है। बेचने के लिए नहीं विक्रे यानि सेल्स जो माल बेचा जाता है उसे विक्रे कहते हैं जो माल नकद बेचा जाता है उसे नकद विक्रे यानि कैश सेल्स और जो माल उधार बेचा जाता है उसे उधार विक्रे यानि क्रेडिट सेल्स कहा जाता है क्रय वापसी यानी purchase return जब खरीदे गए माल में से कुछ माल विभिन्न कारणों से वापस कर दिया जाता है तो उसे क्रय वापसी कहते हैं उदारण के लिए हमने किसी से 100 रुपए का माल खरीदा और उसमें से 10 रुपए मुले का माल किसी भी कारण से खराब हुआ या किसी कारण से हमने उसे वापस लोटा दिया तो यह क्रेवापसी या पर्चेस रिटन कहलाएगा विक्रेवापसी यानि सेल्स रिटन जब बेचे हुए माल का कुछ भाग विभिन कारणों से व्यापारी लोटा देता है तो इस प्रकार की वापसी को विक्रेवापसी कहते हैं उदारण के लिए हमने किसी को 100 रुपे का माल बेचा और किसी कारण से 10 रुपे का माल उसने हमें वापस लोटा दिया तो यह सेल्स रिटन कहलाएगा